Hindu marriage act 1955 के इस लेक्चर सीरीज में आज हम Section 10 of Hindu marriage act से डील करेंगे। Section 10 basically judicial separation के कॉन्सेप्ट से डील करता है। Judicial separation जिसे हम कहते हैं न्यायिक पृथक्करण। अपने अब तक के वीडियोस में हमने सेक्शन 5 को डिटेल में कवर किया। Section 5 basically conditions of a Hindu marriage से डील करता है। सेक्शन 6 रीपील हो चुका है। Section 7 ceremonies of a Hindu marriage, section 8 registration of Hindu marriage, section 9 restitution of conjugal rights और Section 10 judicial separation. तो इतने सेक्शंस को हमने कवर किया है बेयर एक्ट के थ्रू लाइन बाय लाइन। तो अगर आप वीडियो में नए हो तो आप इन वीडियोस को देख सकते हो। तो judicial separation, देखो जब कभी भी हम मैट्रिमोनियल रिलीफ्स के बारे में बात करते हैं तो हमें तीन कॉन्सेप्ट पढ़ना होता है। एक रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स जो कि सेक्शन 9 में है, वैवाहिक अधिकारों का पुनः स्थापन। दूसरा Section 10 judicial separation, न्यायिक पृथक्करण। और तीसरा सेक्शन 13 जो कि डाइवोर्स के बारे में है। तो these are matrimonial reliefs which are available to both husband and wife. तो बेयर एक्ट कैसे डिफाइन करता है judicial separation को, वहां जाने से पहले सबसे पहले हम judicial separation के लिटरल मीनिंग को समझेंगे। जैसे judicial separation, तो सेपरेशन मीन्स अलग अलग, और judicial separation का मतलब होता है when husband और wife seeks decree of judicial separation from the court. जब हस्बैंड या वाइफ कोर्ट से एक दूसरे से अलग रहने के लिए डिक्री पास करवाते हैं तो उसे कहा जाता है judicial separation.
Wife and husband gets separated from each other for a period of time known as judicial separation. क्या कारण हो सकता है judicial separation का? जैसे पति पत्नी के बीच जो प्यार पहले था अब वो नहीं रहा, उनके बीच जो बॉन्डिंग, जो अंडरस्टैंडिंग पहले थी अब वो नहीं है, बात बात पर झगड़ा हो रहा है, राइट। और भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे हस्बैंड को लगता है कि वाइफ बहुत डिमांडिंग है, उसके डिमांड्स पूरे ही नहीं होते हैं, या पत्नी को लगता है कि पति उसका केयर नहीं करता है। तो there may be many reasons जिसके वजह से दोनों अब एक दूसरे के साथ एक छत के अंदर नहीं रह सकते हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि अगर वो साथ में रहें तो डाइवोर्स की भी नौबत आ सकती है, लेकिन वो एक दूसरे को डाइवोर्स देना नहीं चाह रहे हैं। तो बेटर है कि अगर वो कुछ समय के लिए एक दूसरे से अलग अलग रहते हैं तो हो सकता है कि फिर से उनके बीच वो बॉन्डिंग बन जाए और चीज़ें धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएं, उन्हें अपने गलतियों का एहसास हो जाए। तो judicial separation बेसिकली एक जरिया है जिसके थ्रू हस्बैंड एंड वाइफ के बीच का जो मैट्रिमोनियल बॉन्ड है उसे प्रिजर्व किया जाता है। दोनों को एक टाइम दे दिया जाता है कि दोनों आपस में ना रहें, एक साथ ना रहें, अलग अलग रहें, और जब चीज़ें नॉर्मल हो तो वो फिर से एक साथ आ सकते हैं। तो what is the purpose of judicial separation? To preserve the marriage, to save the matrimonial bond between husband and wife. क्योंकि कोर्ट चाहता है कि जहां तक हो सके हस्बैंड एंड वाइफ के बीच का जो मैट्रिमोनियल बॉन्ड है उसे प्रिजर्व किया जाए। और जब कोर्ट सभी तरीके अपना लेती है और लगता है कि अब इन दोनों के बीच कोहैबिटेशन पॉसिबल नहीं है, तो कोर्ट क्या करती है? डाइवोर्स की डिक्री पास करती है। नाउ अब बेयर एक्ट कैसे डिफाइन करता है judicial separation को, आइए समझते हैं।
Either party to marriage, either party to marriage यानी हस्बैंड या वाइफ, यानी it is up to them, दोनों पर, whether marriage was solemnized before or after commencement of this act. तो either party to the marriage, husband और वाइफ, अगर उनका विवाह संपन्न हुआ है इस एक्ट के कमेंसमेंट के बाद, क्या कह रहे हैं, whether marriage was solemnized before or after, तो उनका विवाह संपन्न हुआ है इस एक्ट के कमेंसमेंट के पहले या बाद में, may present a petition, petition present कर सकते हैं हस्बैंड या wife, praying for decree of judicial separation, और कोर्ट से judicial separation की डिक्री के लिए पिटीशन डाल सकते हैं on any of the grounds specified in subsection 1 of section 13 and in case of wife also on any of the grounds specified in subsection 2 thereof as grounds on which a petition for divorce might have been presented. तो क्या कह रहा है? कह रहा है कि हस्बैंड या वाइफ, फिर चाहे उनका विवाह संपन्न हुआ हो इस एक्ट के कमेंसमेंट के पहले, यानी हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के कमेंसमेंट के पहले या कमेंसमेंट के बाद, हस्बैंड और वाइफ क्या कर सकते हैं? डिक्री ऑफ judicial separation के लिए एक पिटीशन डाल सकते हैं before the family court, before the district court, on any of the grounds mentioned under subsection 1 of section 13. Section 13 basically divorce के बारे में बात करता है, ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स के बारे में बात करता है। Judicial separation डाइवोर्स से कंप्लीटली अलग है, क्योंकि Judicial separation में जो मैट्रिमोनियल बॉन्ड होता है उसे डिसॉल्व नहीं किया जाता है, उसे कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है, और जिस भी पीरियड ऑफ टाइम तक के लिए कोर्ट ने Judicial separation की डिक्री पास करी है, उस टाइम पीरियड के बीच में वाइफ और हस्बैंड के बीच कोहैबिटेशन नहीं हो सकता है।
राइट। तो Section 13 के सबसेक्शन 1 में जो मेंशन्ड ग्राउंड्स हैं, उन ग्राउंड्स के बेसिस पर हस्बैंड और वाइफ दोनों Judicial separation के लिए पिटीशन प्रेजेंट कर सकते हैं बिफोर the court. लेकिन Section 13 का जो सबसेक्शन 2 है, इसमें जो मेंशन्ड ग्राउंड है वो केवल और केवल वाइफ को ही अवेलेबल है। तो as per section 13 subsection 1, wife and husband both can present petition for decree of judicial separation, but section 13 subsection 2 is available for wife only, केवल वाइफ के लिए अवेलेबल है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि judicial separation के लिए क्या ग्राउंड्स होने चाहिए, तो आप कहोगे कि डाइवोर्स के लिए जो ग्राउंड्स हैं वही ग्राउंड्स Judicial separation के लिए भी हैं। Section 13 सबसेक्शन 1, इन ग्राउंड्स के बेसिस पर हस्बैंड या वाइफ कोर्ट में Judicial separation के लिए डिक्री के लिए पिटीशन डाल सकते हैं, लेकिन Section 13 सबसेक्शन 2 के तहत केवल और केवल वाइफ Judicial separation के लिए पिटीशन इंस्टीट्यूट कर सकती है। दूसरा क्या कहता है? Where a decree for judicial separation has been passed, it shall no longer be obligatory for petitioner to cohabit with respondent, but the court may on the petition by either party and on being satisfied of truths of statement made in such petition rescind the decree if it considers it just and reasonable to do so. Sorry. तो जिस भी टाइम पीरियड के लिए Judicial separation की डिक्री पास की गई है, से फॉर एग्जांपल Judicial separation की जो डिक्री पास करी गई है कोर्ट के द्वारा वो 1 ईयर है, तो इस एक साल के बीच हस्बैंड एंड वाइफ के बीच किसी भी प्रकार से कोहैबिटेशन नहीं हो सकता है।
It shall no longer be obligatory for petitioner to cohabit with respondent. So there is no chance for the cohabitation between husband and wife during the period of judicial separation. लेकिन अगर petitioner husband या wife अगर दोनों में से कोई एप्लीकेशन प्रेजेंट करता है before the court, judicial separation की डिक्री पास होने के बाद, और कोर्ट को ऐसा लगता है कि जो भी स्टेटमेंट इस पिटीशन में दिए गए हैं वो सही हैं, तो कोर्ट judicial separation के डिक्री को रेसिंड भी कर सकती है, कैंसिल भी कर सकती है। तो it is up to the court to rescind the judicial separation और to pass the decree of judicial separation. ठीक है, कोर्ट हमेशा ये ट्राई करता है कि हस्बैंड एंड वाइफ के बीच का जो रिश्ता है वो बना रहे, वो सुरक्षित रहे। ठीक है, now how judicial separation is different from divorce, किस तरह से judicial separation डाइवोर्स से अलग है। Petition for judicial separation may be presented after any time after solemnization of marriage. तो after the solemnization of marriage, विवाह संपन्न होने के बाद किसी भी समय judicial separation के लिए petition may be presented by either husband और वाइफ। लेकिन जब हम Section 14 को देखते हैं तो ये क्लियरली ये कहता है कि no petition for divorce to be presented within 1 year of marriage. तो डाइवोर्स के लिए आप विवाह के एक साल बाद ही पिटीशन प्रेजेंट कर सकते हो, लेकिन judicial separation में ऐसा नहीं है। You may present petition for judicial separation after any time after solemnization of marriage.
During the period of judicial separation, both party to marriage cannot perform second marriage until decree of divorce has been granted by the court. तो judicial separation के decree के समय जिस भी period of time के लिए judicial separation पास किया गया है कोर्ट के द्वारा, उस बीच हस्बैंड या वाइफ सेकेंड मैरिज परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। कब करेंगे? जब decree of divorce court pass कर देगी। Judicial separation basically temporary suspension है of marital rights and obligation between husband and wife, जबकि जो डाइवोर्स है वो बेसिकली परमानेंट एंड है of marriage, it is permanent end of marriage. तो आइए, हमने देखा कि सेक्शन 13 जो कि डाइवोर्स के बारे में बात करता है, सेक्शन 13 का सबसेक्शन 1 जो कि ग्राउंड ऑफ डाइवोर्स के बारे में बात करता है, तो जो ग्राउंड्स हैं डाइवोर्स के वही ग्राउंड्स हैं judicial separation के भी। लगे हाथ सेक्शन 13 सबसेक्शन 1 को भी हम शॉर्ट में, ब्रीफ में समझ लेते हैं। जब हम सेक्शन 13 को कवर करेंगे तो वहां हम डिटेल में समझेंगे। तो सेक्शन 13 सबसेक्शन 1 अपने आप में 9 ग्राउंड्स को कवर करता है। इन ग्राउंड्स के बेसिस पर हस्बैंड या वाइफ डाइवोर्स तो ले सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ judicial separation की भी डिक्री ले सकते हैं बाय the court. पहला क्या है? पहला है एडल्ट्री। एडल्ट्री, हस्बैंड और wife is having intercourse with another man और woman rather than spouse. तो पहला एडल्ट्री, दूसरा क्रुएलिटी, क्रूरता, तीसरा डेजर्शन, परित्याग, हस्बैंड या वाइफ ने एक दूसरे का परित्याग कर दिया है। एपोस्टेसी मतलब हस्बैंड और wife ceases to be Hindu, अब वो हिंदू नहीं रहे हैं। अनसाउंड माइंड, हस्बैंड और wife become of unsound mind. Suffering from leprosy, कुष्ठ रोग से पीड़ित है हस्बैंड या वाइफ, या suffering from venereal disease in communicable form. Renounce the world, husband या वाइफ ने इस संसार का परित्याग कर दिया है, ही और she became सन्यासी और हर्मिट।
Not known for period of 7 years, 7 सालों तक या पिछले 7 सालों से हस्बैंड या वाइफ के बारे में किसी को कुछ आइडिया नहीं है, कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ है, कैसा है, जीवित है या मर गया है। तो these are some grounds on the basis of which judicial separation may be granted by the court. Section 13 subsection 2 जो कि एडिशनल ग्राउंड्स के बारे में बात करता है कि ये जो ग्राउंड्स हैं वो केवल और केवल वाइफ को अवेलेबल हैं और वाइफ इन ग्राउंड्स के बेसिस पर judicial separation की डिक्री ले सकती है। तो पहला क्या है? बाइगैमी। अगर पत्नी को पता चलता है कि पति का उसके साथ दूसरा विवाह था या जिस समय उनके बीच शादी हुआ उस समय तक हस्बैंड की जो पहली पत्नी थी वो जीवित थी और उनके बीच का जो मैरिज था वो लिविंग मैरिज था, यानी divorce was not granted regarding first marriage, तो ये एक ग्राउंड है वाइफ के लिए। वाइफ चाहे तो judicial separation की डिक्री ले सकती है इस ग्राउंड के बेसिस पर, बाइगैमी के बेसिस पर before the court. This is also a ground which is available for the wife to seek divorce from the court. ठीक, दूसरा क्या है? Rape, sodomy, bestiality. Husband is convicted in rape, sodomy, having anal intercourse with wife, or forces her wife to perform anal intercourse, और कह रहा है bestiality. Husband is convicted in having intercourse with animal. Marriage solemnized before she attained 15 years of age. अभी पत्नी 15 साल की नहीं थी, उससे पहले ही उसका विवाह हो गया था, तो it is also a ground. फिर कह रहा है that in a suit under section 18 of Hindu Adoption and Maintenance Act and section 125 CRPC, a decree or order has been passed against the husband. Hindu Adoption and Maintenance Act के Section 18 के तहत कोई शूट वाइफ ने इंस्टीट्यूट किया था या CrPC के सेक्शन 125 के तहत किसी शूट का कोई शूट पेंडिंग था बिफोर the court और कोर्ट ने डिक्री या ऑर्डर ग्रांट कर दिया against the husband. Husband is now bound to pay maintenance to the wife. तो भले ही वाइफ उसके साथ रह रही है या नहीं रह रही है, हस्बैंड को मेंटेनेंस देना होगा। She was living apart and that since the passing of such decree, उस ऑर्डर या उस डिक्री यानी मेंटेनेंस के उस ऑर्डर या उस डिक्री के पास होने तक, पास होने के बाद भी एक साल बीत चुका है और हस्बैंड और वाइफ के बीच कोहैबिटेशन नहीं हुआ है, तो ये बेसिकली क्या है? It is a ground for divorce. ये डाइवोर्स का ग्राउंड है। यानी सपोज करो कि मेंटेनेंस का ऑर्डर कोर्ट के द्वारा अगेंस्ट हस्बैंड पास कर दिया गया है, तो भले ही वाइफ उसके साथ रह रही हो या ना रह रही हो, husband is obliged to pay maintenance. और जिस दिन मेंटेनेंस की ऑर्डर या डिक्री पास किया गया था उस दिन से लेकर के एक साल हो गया है और हस्बैंड और वाइफ के बीच कोहैबिटेशन नहीं हुआ है, तो ये एक ग्राउंड है डाइवोर्स के लिए। ठीक है, तो ये था Judicial separation का कॉन्सेप्ट जिसे हमने डिटेल में समझा। अगर ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, because I believe together we learn, together we grow. Thank you, have a nice day.